सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहां पर कृषि फसल बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी के साथ कारोबार देखने को मिल सकता है और उस पर हमारे जानकारों की क्या राय रहेगी, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे सबसे पहले ग्वार गम और ग्वार सीड से। तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में ग्वार गम का मार्च वायदा 10,777 पर ट्रेड कर रहा है, वहीं ग्वार गम का अप्रैल वायदा 10,800 के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। एक फीसदी की गिरावट ग्वार गम के अप्रैल वायदा में देखने को मिल रही है। वहीं से बात करें ग्वार सीड की, तो ग्वार सीड का अप्रैल वायदा पाँच हजार नौ सौ अट्ठानवे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 6050 का हाई लगा चुका है, आधे फीसदी से ज्यादा की करेक्शन है। देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में भी ग्वार सीड और ग्वार गम की जो कीमतें हैं उनमें एक नरमी के साथ, एक करेक्शन के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है। हमने ग्वार गम और ग्वार सीड को अच्छी खासे लेवल्स पर भी ट्रेड होते हुए देखा था, लेकिन फिर वहां से एक ऊपरी स्तरों से करेक्शन बनी, मुनाफा वसूली देखने को मिली, जिसकी वजह से ग्वार गम ग्वार सीड में गिरावट देखने को मिल रही है। दरअसल जब से रशिया ने यूक्रेन पर अटैक किया है, युद्ध का आरंभ हुआ है, तब से देख रहे हैं कि ग्वार गम ग्वार सीड की जो प्राइसेस हैं एकदम से टूटे थे, बावजूद इसके कि फंडामेंटल्स ग्वार गम ग्वार सीड दोनों के ही मजबूत हैं। अब रशिया के अटैक करने से ग्वार गम ग्वार सीड की कीमतें क्यों टूटी हैं, इसका भी बता देते हैं। आपको बता दें कि रशिया में कच्चे तेल की जो ड्रिलिंग एक्टिविटीज होती हैं उसमें जो गम का प्रोडक्ट, गम का यूज किया जाता है ग्वार गम का, अब वहाँ तो युद्ध चल रहा है तो ऐसे में कच्चे तेल का उत्पादन इतना देखने को नहीं मिल रहा है, इतना इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है ग्वार गम का, जिसकी वजह से भारत की जो ग्वार गम की जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो थोड़ी हिट हुई है और उसकी वजह से ही हमने ग्वार गम ग्वार सीड की कीमतों में एक नरमी आते हुए देखी है। लेकिन जो हमारे एक्सपर्ट हैं, केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनका ऐसा अनुमान है कि अगर अमेरिका 15 से 20 मार्च के आसपास अगर एक स्टिमुलस पैकेज की घोषणा कर देता है और उस स्टिमुलस पैकेज में ऑयल और गैस इंडस्ट्री पर खर्च करने के लिए पैसा अलॉट करता है, तो ऐसे में हो सकता है कि ग्वारगम और ग्वार सीड के जो प्राइसेस हैं उनमें थोड़ी, उनमें थोड़ी तेजी देखने को मिले, क्योंकि जो अमेरिका है और उसके यूरोपीय सहयोग और उसके जो बाकी सहयोगी देश हैं अमेरिका के साथ जो इस समय खड़े हुए हैं नाटो देश, आ, उन्होंने रूस से कच्चा तेल ना खरीदने का अभी फैसला कर लिया है।
क्योंकि वो जितने भी देश हैं अमेरिका के साथ नाटो में दे, नाटो में, वो सब यही चाहते हैं कि इस समय रशिया पर कैसे ना कैसे करके रशिया को आर्थिक चोट पहुंचाई जाए, जिसकी वजह से रशिया की जो इकोनॉमी है, रशिया की जो अर्थव्यवस्था है वो थोड़ी टूटे और रशिया यूक्रेन पर जो हमला कर रहा है उसमें थोड़ी कमी आए या फिर वो युद्ध खत्म हो जाए। तो इसलिए बाकी देश ऐसा इसलिए ऐसा कर रहे हैं। लेकिन अमेरिका यहाँ पर बीच में कूदता भी नजर आ सकता है ग्वार गम की मार्केट को कैप्चर करने के लिए, ग्वार सीड, कच्चे तेल की मार्केट को कैप्चर करने के लिए। अमेरिका पूरी पूरी कोशिश करेगा स्टिमुलस पैकेज में ऑयल एंड गैस के ऊपर पैसा अलाउट करने की, पैसा खर्च करने की, और अगर ऐसा होता है तो अमेरिका पूरी पूरी कोशिश करेगा कि कच्चे तेल की जो मार्केट है, क्योंकि अभी कच्चे तेल की जो कीमतें हैं वो ज़्यादा बढ़ी हुई हैं, तो अमेरिका ऐसे में पूरी कोशिश करेगा कि बढ़ी हुई कीमतों पर कच्चे तेल की मार्केट को कैप्चर किया जाए, जब्त किया जाए। और अगर ऐसा होता है तो कच्चे तेल की मार्केट में अमेरिका की पकड़ हो जाएगी, वो भी ऐसे समय में जब कीमतें रिकॉर्ड स्तर पर देखने को मिल रही हैं। तो अमेरिका की अर्थव्यवस्था, अमेरिका की जो इन्फ्लेशन रेट है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से पूरी वर्ल्ड की इकोनॉमी जो रन होती है उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। जो इन्फ्लेशन रेट है पूरे ग्लोबली वो उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और हमने देखा है कि जब जब अमेरिका में कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ता है तब तब वहाँ के ऑयल वेल्स में जो ड्रिलिंग एक्टिविटीज होती हैं क्रूड की, उसमें गम का जो इस्तेमाल होता है ग्वार गम का, उसकी वजह से भारतीय ग्वार गम ग्वार सीड की कीमतों में उछाल देखने को मिल सक, मिलता है। तो ऐसे में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है, ऐसी आशंका लगाई जा रही है कि अगर अमेरिका में स्टिमुलस पैकेज को लेकर घोषणा होती है तो कच्चे तेल की जो कीमतें, कच्चे तेल की, आ, कच्चे तेल के साथ साथ ग्वार गम ग्वार सीड की जो कीमतें हैं उनमें बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। लेकिन कंडीशन है स्टिमुलस पैकेज होना चाहिए और उसमें भी ऑयल और गैस पर, ऑयल और गैस डेवलपमेंट के लिए पैसा खर्च करने की बात कही जानी चाहिए। और सरकार अगर ऐसा करती है अमेरिकी सरकार, तो ही ग्वार गम ग्वार सीड की जो प्राइसेस है उनमें थोड़ा एक उछाल देखने को मिल सकता है। बात करें यहाँ से अगर एक बिनौला खल की, तो बिनौला खल में देख रहे हैं कि बिनौला खल का मार्च वायदा 3180 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, वहीं अप्रैल वायदा 3206 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि बिनौला खल में भी कुछ ज्यादा खास तेजी मंदी बनती नजर नहीं आ रही है। बिनौला खल आज भी एक सुस्ती के साथ एक सीमित दायरे में ट्रेड करता नजर आ रहा है। लेकिन जो जानकार है बिनौला खल को लेकर काफी पॉजिटिव हैं। जितने भी जानकार हैं वो वायदा बाजार में बिनौला खल का 3400 या 3450 के लेवल को टूटने का वेट कर रहे हैं। वो सबको इंतजार है, जितने भी विशेषज्ञ हैं मार्केट के, उनको इंतजार है कि बस बिनौला खल कैसे ना कैसे करके 3400 या 3450 का लेवल तोड़ दे और वहां पर सस्टेन हो जाए। तो उसके बाद 3500, 3550, 3600, फिर 3800 तक के जो स्तर हैं बिनौला खल में देखने को मिल पाएंगे। लेकिन 3400 का जो एक हर्डल है वो टूटना बहुत ही जरूरी है।
अगर 3500 3550 के स्तर इसमें दिख जाते हैं तो बिनौला खल में आगे और तेजी बनती नजर आ सकती है। फंडामेंटली तो स्ट्रांग नजर आ रहा है, लेकिन टेक्निकली भी यहाँ से एक ब्रेकआउट लेवल आना काफी इंपॉर्टेंट है बिनौला खल में अच्छी तेजी के लिए। यहीं से बात करें अगर अब मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया का अप्रैल वायदा दस हज़ार आठ सौ अट्ठावन पर ट्रेड कर रहा है, डेढ़ फीसदी की करेक्शन है। जीरे की देख रहे हैं कि जीरे का अप्रैल वायदा बीस हज़ार तीन सौ पिचासी पर ट्रेड कर रहा नजर आ रहा है, ढाई फीसदी की करेक्शन के साथ। और जो हल्दी है टर्मेरिक में देख रहे हैं कि टर्मेरिक का अप्रैल वायदा नौ हज़ार एक सौ पर निकल चुका है, नौ हज़ार का भी हाई लगा चुका है, ढाई फीसदी से ज़्यादा की करेक्शन है। मसालों में देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा जो करेक्शन है, जो सबसे ज़्यादा जो गिरावट है वो हल्दी में बनती नजर आई है। हल्दी दस हज़ार से सीधे नौ हज़ार के लेवल पर टूटती नजर आई है। बात करें अगर अब जीरे की, तो जीरे में भी हमने जीरे को बाईस हज़ार के ऊपर जाते हुए देखा था, फिर वहां से कीमतों में करेक्शन आनी शुरू हुई। इसी तरह से हमने धनिया में भी ग्यारह हज़ार के ऊपर के लेवल्स देख लिए थे, फिर वहां से धनिया में करेक्शन बनती नजर आई। दरअसल फंडामेंटली तो धनिया और जीरा मजबूत हैं, फंडामेंटली धनिया और जीरा काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं, दोनों की सोइंग कम हुई है, जो रकबा है इस बार घटा है, लेकिन तब भी इसमें गिरावट देखने को इसलिए अभी इसलिए मिल रही है क्योंकि मार्च का महीना शुरू हो चुका है। मार्च में धनिया और जीरे की नई आवक आती है मंडियों के अंदर, तो एक तो इस चीज़ का प्रेशर है। दूसरा, अभी जिस हिसाब से रशिया और यूक्रेन के बीच जो युद्ध चल रहा है, जो लड़ाई चल रही है, उसकी वजह से जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो थोड़ी हिट हुई है, क्योंकि जो बाकी देश हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं, यूरोप भी इन्वॉल्व हो चुका है, जिसकी वजह से जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो थोड़ी हिट हुई है। और एक्सपोर्ट डिमांड होने का, हिट होने का एक और बड़ा कारण है, वो है शिपमेंट कॉस्ट का बढ़ जाना, माल ढुलाई की लागत बढ़ जाना। शिपमेंट कॉस्ट ज़्यादा देखने को मिल रही है, कंटेनरों का अभाव है, इसकी वजह से भी मसालों की जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो थोड़ी घटी है। और अभी मसालों की हमने काफ़ी ऊंची कीमतें आते हुए देखी थी, जिसकी वजह से ऊंची कीमतों पर जो लिवाल है मसालों का वो भी घटता नजर आया है। तो इस इन सब ज़्यादा कीमतें रहने की वजह से मसालों में जो खरीदारी है वो थोड़ी घटी है, एक्सपोर्ट डिमांड में थोड़ी कमी आई है। टेक्निकली भी यहाँ से देखा जाए तो टेक्निकली इसमें थोड़ी करेक्शन बनती है और करेक्शन बनने के बाद यहाँ से एक बार फिर से तेजी भी जरूर आएगी। जून, जुलाई, अगस्त तक ये जो धनिया है या जीरा है ये काफ़ी अच्छी तेजी की ओर जाते हुए नज़र आ सकते हैं। तो वायदा और हाजिर कारोबारी को थोड़ा सा इंतज़ार करने की ज़रूरत है। मंडियों का प्रेशर जैसे ही, मंडियों में आवकों का प्रेशर जैसे ही ख़त्म होगा धनिया और जीरे का, तो उसके बाद जो कीमतें हैं उनमें एक उछाल भी ज़रूर देखने को मिलेगा, जो आगे धनिया और जीरे को तेजी की ओर लेके जाएगा। तो हाजिर कारोबारी भी अपना थोड़ा माल निकाल सकते हैं ऊंची दरों पर और थोड़ा माल आगे और अच्छी तेजी के लिए बचा कर रख सकते हैं धनिया और जीरे का।
बात करेंगे यहाँ से अब कैस्टर सीड की। तो कैस्टर सीड में देख रहे हैं कि कैस्टर सीड का जो मार्च वायदा है 7320 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, एक फीसदी की बढ़त है। और कैस्टर सीड का अप्रैल वायदा भी 7374 पर ही ट्रेड करता नजर आ रहा है, एक फीसदी की तेजी के साथ। देख रहे हैं कि कैस्टर सीड का मार्च और अप्रैल वायदा दोनों ही एक एक फीसदी की बढ़त के साथ ट्रेड करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि कैस्टर के जो फंडामेंटल्स हैं मजबूत हैं, प्रोडक्शन कम बताया जा रहा है और इस समय जो थोड़ी मुनाफा वसूली आई थी कैस्टर में वो इसलिए आई थी क्योंकि मंडियों के अंदर कैस्टर की आवकों का थोड़ा दबाव देखने को मिल रहा है। इसकी वजह से कैस्टर की जो कीमतें हैं हमने उस वो थोड़ी फिसलती हुई देखी थी और जानकार अभी भी यही बता रहे हैं कि कैस्टर यहाँ से अभी थोड़े टाइम के लिए, कुछ समय के लिए कंसोलिडेशन के मोड में जा सकता है, यानी कि एक सीमित दायरे में कारोबार करता नजर आ सकता है। कैस्टर सीड यहाँ से एनसीडीएक्स पर नीचे में 6900 से 7000 के लेवल तक जाता हुआ नजर आ सकता है। तो जो कारोबारी पहले छूट गए थे कैस्टर सीड में पोजीशन बनाने से, तो वो निचले स्तर का वेट करें, अभी पहले निचले स्तर आने दें और फिर कैस्टर में खरीदारी करें, क्योंकि कैस्टर की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो भी धीरे-धीरे इंप्रूव होती नजर आएगी और बाकी फंडामेंटल तो स्ट्रांग है ही। तो निचले स्तर पर कैस्टर सीड में बाइंग भी इनिशिएट जरूर होगी, जो कैस्टर सीड की कीमतों को फिर से तेजी की ओर लेके जाएगी। हमने कैस्टर में 7400 तक के जो लेवल्स हैं वो तो आते हुए देख ही लिए हैं और आगे कैस्टर सीड में 7500, 7600 तक के जो लेवल्स हैं वो भी देखने को मिल सकते हैं। तो कैस्टर सीड में ओवरऑल रुझान तेजी वाला ही रहने वाला है। बात करेंगे अब यहाँ से सोयाबीन की। तो सोयाबीन में हमने काफी शानदार बढ़त आते हुए पहले भी देखी है, अब भी देख रहे हैं कि सोयाबीन की जो कीमतें हैं उनमें लगातार बढ़त देखने को मिल रही हैं। बात करें सबसे पहले यहाँ पे अगर हाजिर बाजार की, तो हाजिर बाजार में किसानों को पहले सोयाबीन के बहुत ही मंदे दाम मिलते नजर आए थे। तीन तीन हजार रुपए क्विंटल तक नीचे सोयाबीन बिकती नजर आई थी। फिर किसानों ने फैसला लिया था कि अब वो और नुकसान नहीं सहेंगे और अपनी सोयाबीन को स्टॉक करेंगे, होल्ड करेंगे। तो किसानों का वो शुरुआत में लिया गया फैसला अब सीजन के अंत में किसानों को काफी फायदा देता हुआ नजर आ रहा है। अब सोयाबीन की जो कीमतें हैं मंडियों के अंदर भी, वो भी साढ़े सात हजार रुपए क्विंटल से ऊपर ही देखने को मिल रही हैं या फिर इसी के आसपास। सोयाबीन की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। पहले सोपा ने अपना उत्पादन अनुमान ज्यादा बताया था, सोपा ने भी कम किया है, लेकिन उत्पादन अनुमान सोपा का सोयाबीन का अभी भी ज्यादा ही है ओवरऑल देखा जाए तो। लेकिन जो विदेशी बाजार है, विदेशी बाजार में तेजी बन रही है सोयाबीन की कीमतों में। ब्राजील और अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन इस बार कम रह सकता है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में यानी कि पूरे वैश्विक स्तर पर सोयाबीन का जो उत्पादन है कम रहने की उम्मीद जताई जा रही है, जिसकी वजह से सोयाबीन की जो सप्लाई है वो टाइट रह सकती है, यानी कि कम रह सकती है।
और इसी की वजह से हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की जो कीमतें हैं उनमें लगातार तेजी ही देखने को मिल रही है। यूएस सोयाबीन वायदा भी देख रहे हैं कि लगातार वो भी तेजी की ओर है। 24 फरवरी को हमने यूएस सोयाबीन का वायदा सत्रह डॉलर तक जाते हुए देखा था। वहीं आज भी देख रहे हैं कि आज भी जो यूएस सोयाबीन वायदा है वो अभी भी 1650 डॉलर के ऊपर सस्टेन है। 1700 तक तो नहीं जा पाया है अभी भी, लेकिन 1650 डॉलर के ऊपर सस्टेन है, लेकिन 1700 डॉलर के करीब जरूर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि यूएस सोयाबीन आज सोलह डॉलर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है शाम के कारोबारी सत्र में, हफ्ते के पहले कारोबारी दिन, और यूएस सोयाबीन के अंदर दो फीसदी की बढ़त देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि सोयाबीन में तेजी के साथ साथ खाद्य तेलों में भी तेजी देखने को मिल रही है। कच्चा पाम तेल हुआ, सोया तेल हुआ, सरसों तेल हुआ, सभी के तेल के जो दाम हैं उनमें एक जोरदार इजाफा देखने को मिल रहा है। और ये क्यों देखने को मिल रहा है इस पर भी डिस्कस कर लेते हैं। दरअसल सूरजमुखी तेल का आयात भारत यूक्रेन से करता है। अब वहां पर चल रहा है इस समय युद्ध, तो इसकी वजह से सूरजमुखी तेल जो आयात होना था वहां से, अब वो तो आयात नहीं हो पा रहा है। थोड़ी सी खेप आ जाएगी, थोड़ी लेट आएगी, कुछ आ जाएगा जो पहले से आ रहा था बीच रास्ते में वो पहुंच जाएगा, लेकिन अब आगे जो खप, जो मांग थी वो प्रभावित हुई है और अब सूरजमुखी तेल की जो खपत थी अब वो दूसरे तेलों पर डाइवर्ट हो जाएगी, जिसमें आपका सोयाबीन तेल आ जाएगा, कच्चा पाम तेल आ जाएगा और अन्य खाद्य तेल आ जाएंगे। ऐसे में बाकी जो सभी खाद्य तेल हैं, सभी के खाद्य सभी खाद्य तेलों में तेजी देखने को मिल रही है और खाद्य तेलों के साथ साथ तिलहन में भी तेजी देखने को मिल रही है। सरसों में देख रहे हैं कि मंडियों में आवकों का जोरदार प्रेशर बनता नजर आ रहा है। इसकी वजह से सरसों तेल में आ, सरसों की जो कीमतें हैं सरसों दाने की मंडियों में, उसमें थोड़ा सा हल्का सा दबाव है, बहुत ही हल्का हल्का सा, लेकिन जो तेल है सरसों का वो तेजी की ओर ही है। सरसों तेल में लगातार तेजी जारी है। कच्चा पाम तेल पहले से रिकॉर्ड स्तर पर देख चुके हैं कि सीबोर्ड पर कच्चा पाम तेल की जो कीमतें हैं, सीपीओ की जो कीमतें हैं लगातार तेजी की ओर हैं, एक के बाद एक रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। और इसके साथ साथ इंडोनेशिया और मलेशिया ने सीपीओ के जो दाम है वो बढ़ा दिए हैं, जिसकी वजह से भारत सरकार को महंगा सीपीओ तेल आयात करना पड़ रहा है, वो भी मजबूरी में, क्योंकि भारत अभी पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर खाद्य तेलों में नहीं बना है। तो कच्चा तेल तेज होने की वजह से सीपीओ तेज होता है, सीपीओ तेज होने से इसका सपोर्ट अन्य खाद्य तेलों को मिलता है, जैसे पामोलिन को, सोयाबीन तेल को। सोयाबीन तेल का सपोर्ट सोयाबीन को मिलता है, सोयाबीन दाने को यानी कि। तो इसी की वजह से देख रहे हैं कि सोयाबीन की कीमतों में लगातार तेजी देखने को मिल रही है और बाकी खाद्य तेलों में भी लगातार तेजी ही देखने को मिल रही है। और जब तक ये युद्ध खत्म नहीं हो जाता है तो खाद्य तेलों के जो दाम है वो लगातार ऐसे ही बढ़ते नजर आ सकते हैं। लेकिन ऐसे में एक सवाल उठता है कि क्या सरकार खाद्य तेलों पर कोई फैसला लेगी? क्या सरकार पहले की तरह इंपोर्ट ड्यूटी को लेकर या फिर स्टॉक लिमिट को लेकर खाद्य तेलों पर या ते, अन्य तिलहनों पर कुछ फैसला ले सकती है? इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। लेकिन इसके लिए आपको बता दें कि सरकार की जो नज़रें हैं रशिया यूक्रेन के युद्ध के साथ साथ सभी कमोडिटीज के ऊपर हैं। सरकार की नज़रें इस समय काफ़ी पैनी हो चुकी हैं। सरकार लगातार निगरानी कर रही है कि किस चीज़ की कितनी कीमतें बढ़ रही हैं, खासकर कि खाद्य तेलों की और दालों की, क्योंकि इन्हीं से ही ज़्यादातर जो खाद, ये इन्हीं की वजह से ही देखते हैं कि खा खाना बनाते हुए खाद्य तेल का इस्तेमाल होता है, खाने के तेलों का इस्तेमाल किया जाता है सबसे ज़्यादा। और दूसरा जो गरीब से लेकर अमीर तक जो दाल है वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, चाहे गरीब इंसान हो या अमीर इंसान हो, सारे वर्गों में जो दाल है सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो जब दाल रोटी ही महँगी हो जाएगी, खाने का तेल ही महँगा हो जाएगा, तो फिर भारत की अर्थव्यवस्था पर भी असर पड़ेगा और आम जनता की जेबों पर भी। तो ऐसे में सरकार भी लगातार निगरानी रख रही है और ऐसी पूरी पूरी आशंका है कि सरकार आने वाले समय में खाद्य तेलों के ऊपर कुछ बड़े फैसले ले ले, ऐसी सूत्रों से जानकारी मिली है। अभी ऐसा कुछ डिसीजन नहीं लिया गया है या फिर अभी तक ऐसा कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है, लेकिन जानकारों का और सूत्रों का यही कहना है कि जिस हिसाब से खाद्य तेलों के और अन्य कमोडिटीज के दाम बढ़ रहे हैं तो सरकार एक बार फिर से एक्शन में आ सकती है। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में हफ्ते के पहले कारोबारी दिन कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और उस पर जानकारों की क्या राय थी। फिलहाल बाजारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।